नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आइए कुछ और प्रश्न हल यहाँ पे कर लें, जो कि शंकु के सूत्रों पे आधारित हैं, परंतु इनमें हमें कुछ अनुप्रयोग देखने पड़ेंगे। जैसे कि ये प्रश्न कह रहा है, ऊपरी व्यास तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर वाले शंकु के आकार का एक गड्ढा 12 मीटर गहरा है, इसकी धारिता किलोलीटरों में कितनी है? सबसे पहले आइए इस गड्ढे की जो आकृति है वो समझें और वो कुछ इस प्रकार से होगी। एक यहाँ पे आप देख सकते हैं कि उल्टा शंकु आपको नजर आ रहा है और यहाँ पे हमें क्या बताया जा रहा है कि इसका ऊपरी व्यास, व्यास क्या होता है, जैसे त्रिज्या तो केंद्र से लेकर के किसी भी बिंदु जो कि परिधि पे हो उसके बीच का अंतर, और अगर आप दो बिंदु ले लें परिधि पे, इनके बीच का अगर आप दूरी देखेंगे जो कि केंद्र से पार होती हुई हो तो उसे हम व्यास कहते हैं। तो ये व्यास हमें साढ़े तीन मीटर दिया गया है और इसकी गहराई हमें बताई गई है बारह मीटर। तो ये गहरान हमें बताई गई है बारह मीटर। अब प्रश्न में ये कह रहे हैं कि इसकी धारिता बताइए। तो सबसे पहले आइए देखते हैं धारिता क्या है। धारिता मतलब कैपेसिटी। तो धारिता अगर हमें निकालनी है तो हमें निकालना पड़ेगा इस शंकु का आयतन, और शंकु का आयतन होता है एक बटा तीन और साथ में पाई आर स्क्वायर एच। अब देखिए एक बटा तीन तो ठीक है, पाई का मान भी बाईस बटा सात है, आर के मान के लिए हमें तीन दशमलव पाँच बटा दो लेना पड़ेगा और ऊंचाई बारह। तो अगर हम इसे हल करेंगे तो एक बटा तीन गुना बाईस बटा सात गुना पैंतीस बटे बीस गुना पैंतीस बटे बीस और गुना बारह हो जाएगा। अब इसे हल करते हैं तो सात पन्ने पैंतीस, फिर अगर हम इसे हल करेंगे तो तीन चौको बारह, फिर चार और पाँच का गुणनफल बीस। फिर ये दो से ग्यारह हो गया, दो से दस हो गया। तो अगर हम पैंतीस गुना ग्यारह करेंगे तो तीन सौ पचासी, अड़तीस दशमलव पाँच, मगर इसकी जो इकाई है वो आएगी घन मात्रक में मीटर क्यूब। और प्रश्न कह रहा है कि इसकी धारिता किलोलीटर में बताइए। तो हमें मालूम है कि एक मीटर क्यूब में आप हजार लीटर यानी कि एक किलोलीटर सामान जो है वो रख सकते हैं। कोई तरल पदार्थ की धारिता एक किलोलीटर हो जाएगी। तो इसका आशय ये हुआ कि एक मीटर क्यूब एक किलोलीटर के बराबर है, जो कि हो जाएगा अड़तीस दशमलव पाँच किलोलीटर। तो इस प्रकार से इस गड्ढे की धारिता अड़तीस दशमलव पाँच किलोलीटर आ गई। आइए एक और प्रश्न देख लेते हैं। और प्रश्न कुछ इस प्रकार से है कि भुजाएँ पाँच सेंटीमीटर, बारह सेंटीमीटर और तेरह सेंटीमीटर वाले एक समकोण त्रिभुज ए बी सी को भुजा बारह सेंटीमीटर के पारित घुमाया जाता है। इस प्रकार प्राप्त ठोस आयतन का ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले तो हम ये समझते हैं, जो कि इस आकृति से भी काफी सही से दिख रहा है, कि अगर हम एक समकोण त्रिभुज को गोल गोल घुमा दें तो जो हमें आकृति मिली वो एक शंकु है। और अगर इस शंकु के अलग अलग जो यहाँ पे मान है उसकी बात करें तो इसके आधार की त्रिज्या जो कि हम आर से निरूपित करते हैं वो कितनी हो जाएगी, वो इसकी भुजा पाँच सेंटीमीटर हो जाएगी, इसकी ऊंचाई हो जाएगी बारह सेंटीमीटर और इसकी त्रियक ऊंचाई हो जाएगी तेरह सेंटीमीटर। क्योंकि एक समकोण त्रिभुज की जो कर्ण भुजा है वो ही त्रियक ऊंचाई बनाती है। जो भुजा के साथ इसको घुमाया गया है वो इसकी ऊंचाई बनाती है, साधारण ऊंचाई, और तीसरी भुजा इसके आधार का त्रिज्या बना लेगी। अब आयतन निकालने के लिए हमें क्या चाहिए, तो हमें मालूम है कि शंकु का आयतन का सूत्र होता है एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, और जो कि अगर हम यहाँ पे निकालेंगे तो होगा एक बटा तीन पाई की जगह बाईस बटा सात, आर की जगह पे हम क्या लिखेंगे पाँच गुना पाँच और एच की जगह पे फिर से बारह, तो तीन चौको बारह। और यहाँ पे आप देख सकते हैं क्योंकि सात से कुछ भी कट नहीं रहा है तो एक अच्छा तरीका होगा कि तीन दशमलव एक चार ले लें, पाँच मने पच्चीस चौको सौ, तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा तीन सौ चौदह और घन मात्रक और जो कि सेंटीमीटर क्यूब होगा। तो इस तरीके का जो हमें शंकु मिला उसकी हम देख सकते हैं कि हमारे पास आयतन 314 सेंटीमीटर क्यूब हुई। तो ये कुछ प्रश्न थे जो कि शंकु के आयतन पे आधारित हैं।